जब भी किसी को डायबिटीज़ होता है तो उनको समझ में नहीं आता है कि क्या खाए क्या ना खाए। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा 12 ऐसे सब्जियों के बारे में जो आप लोग को खाना चाहिए। अगर आपको डायबिटीज़ है तो ये सब्जियां आपको ज़रूर खाना चाहिए और अगर आप ये सारे सब्जी खाएंगे तो आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा, आपका शुगर लेवल वेल कंट्रोल रहेगा, आपको कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा और अगर आपके ब्लड प्रेशर भी हाई है तो उसको भी कम करने में मदद करेगा। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, क्योंकि डायबिटीज़ के मरीज़ सब्जी बहुत कम खाते हैं और उनको समझ में नहीं आता है कि कौन सा सब्जी खाया जा सकता है, कौन सा सब्जी खाना चाहिए। तो इस वीडियो को जब वो देखेंगे तो उनको समझ में आएगा कि कौन सा सब्जी उनको खाना चाहिए और सब्जी खाने से उनका शुगर लेवल अच्छा कंट्रोल्ड रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक Diabetes Coach हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा 12 ऐसे सब्जी जो कि आप लोग को खाना चाहिए अगर आपको डायबिटीज़ है, और ये बहुत ही लो ग्लाइसेमिक लोड सब्जियां है। अगर आप सारे सब्जियां खाएंगे तो फिर आप अपना ब्लड शुगर को अच्छी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं और ये सब्जियां आपको मदद करेगा आपके डायबिटीज़ रिवर्सल में। अगर आपको हाइपरटेंशन है तो उसको भी कम करने में मदद करेगा और भी कोई लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है तो अगर आप ये सारे सब्जियां अपने डाइट में इंक्लूड करेंगे तो ये सारे लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स को ख़त्म करने में भी आपको मदद मिलेगा। तो सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट मैं समझता हूँ वो है पालक, जिसको हम स्पिनच बोलते हैं। तो अगर आप पालक खाएंगे तो पालक का ग्लाइसेमिक लोड बहुत ही कम होता है, नाम मात्र के लिए होता है। पालक को आप साग बना के खा सकते हैं, स्मूदी में डाल के खा सकते हैं, अंडे में मिला के खा सकते हैं और भी बहुत सारे सब्जियों के साथ मिला के आप पालक को खा सकते हैं। तो पालक का ग्लाइसेमिक लोड ज़ीरो के बराबर है और पालक में बहुत अच्छा न्यूट्रिएंट्स होता है, उसमें अच्छा फाइबर होता है। न्यूट्रिएंट्स में क्या-क्या आपको मिलेगा? न्यूट्रिएंट्स में आपको मिलेगा कैरोटिनॉइड्स, विटामिन बी मिलेगा आपको, विटामिन सी मिलेगा, फॉलिक एसिड मिलता है, इसमें कैल्शियम मिलता है। तो इसीलिए अगर आप पालक का सेवन रेगुलर करेंगे तो आपको ये सारे न्यूट्रिएंट्स भी मिलेंगे और आपके शुगर लेवल को भी नहीं बढ़ाएगा। अगला सब्जी है जिसको हम ड्रमस्टिक बोलते हैं या मोरिंगा बोलते हैं, हिंदी में इसको सहजन बोलते हैं। तो अगर आप लोग उसको नहीं खाते हैं तो प्लीज़ इसको खाइए। ड्रमस्टिक, मोरिंगा, मोरिंगा का लीव्स जो है वो भी बहुत ही बढ़िया होता है और बहुत सारे स्टडीज़ में ये देखा गया है कि अगर आप ड्रमस्टिक्स लेते हैं, सहजन लेते हैं तो आपके ब्लड शुगर को अच्छी तरह से कंट्रोल करने में मदद करता है, क्योंकि जब ड्रमस्टिक्स आप लेते हैं तो आपके इंसुलिन को बढ़ाता है, इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाता है, ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन को अच्छा करता है। तो इसमें क्योंकि बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट।
पाया जाता है, जिससे आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा है, आपके ब्लड प्रेशर के लिए अच्छा है, ब्लड शुगर के लिए अच्छा है। तो इसलिए अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको ड्रम स्टिक अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। और अगर आप मोरिंगा लीव्स लेते हैं या मोरिंगा पाउडर लेते हैं तो ये देखा गया है कि मोरिंगा में सात गुना ज़्यादा विटामिन सी होता है संतरे से, और पंद्रह गुना ज़्यादा पोटेशियम होता है केले से। तो आप समझ सकते हैं कि पोटेशियम और विटामिन सी का मात्रा बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए आपको विटामिन सी भी मिल जाएंगे, आपको पोटेशियम मिल जाएंगे, और भी बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स, मिनरल्स एंड विटामिन्स है जो मोरिंगा में मिलते हैं। इसीलिए आपको मोरिंगा या ड्रमस्टिक सहजन जो है हिंदी में कहते हैं, उसको आपको ज़रूर अपने डाइट में शामिल करना चाहिए। अगला सब्जी जो हर डायबिटीज़ के मरीज़ को खाना चाहिए वो है कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर को हम गोभी भी बोलते हैं। तो अगर आप गोभी नहीं खाते हैं तो आपको गोभी खाना चाहिए, क्योंकि गोभी में कार्बोहाइड्रेट मात्र पाँच ग्राम के आसपास एक कप में होता है और उसको लेने से आपकी शुगर लेवल को नहीं बढ़ाएगा। कॉलीफ्लावर या गोभी में आपके सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड्स पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं ग्लूकोसिनोलेट्स। और बहुत सारे रिसर्च पेपर में ये देखा गया है कि ग्लूकोसिनोलेट्स की वजह से आपके बॉडी में इन्फ्लामेशन की कमी होती है। तो अगर आपके बॉडी में सीआरपी बहुत ज़्यादा है, सीआरपी मतलब सी रिएक्टिव प्रोटीन ज़्यादा है, जिससे कि इंडिकेट होता है कि आपके बॉडी में इन्फ्लामेशन है। तो अगर आपके बॉडी में इन्फ्लामेशन है, और ज़्यादातर जो डायबिटीज़ के मरीज़ होते हैं उनके बॉडी में इन्फ्लामेशन ज़्यादा होता है, तो अगर आप गोभी खाते हैं तो इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट है, जो ग्लूकोसिनोलेट्स है, वो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, वो इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करता है। साथ ही साथ इसमें कार्बोहाइड्रेट कंटेंट इतना कम है कि आपके शुगर लेवल को नहीं बढ़ाएगा। मैंने कॉलीफ्लावर के ऊपर वीडियोस बनाए हैं और कॉलीफ्लावर राइस कैसे बनाते हैं उस पर भी एक वीडियो बनाया है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वो वीडियो ज़रूर देखिए। और अभी तक अगर आप कॉलीफ्लावर नहीं खाते हैं, गोभी नहीं खाते हैं, तो अपने डाइट में गोभी को ज़रूर शामिल करिए। इससे आपके शुगर लेवल को कंट्रोल करने में, डायबिटीज़ रिवर्सल में बहुत मदद मिलेगा। अगला सब्जी है कैबेज या पत्ता गोभी। पत्ता गोभी में भी बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है और ये भी देखा गया है कि पत्ता गोभी में एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ होता है। तो अगर आप पत्ता गोभी खाते हैं, अपने डाइट में शामिल करते हैं, तो फिर आपके शुगर को अच्छी तरह से कंट्रोल करने में मदद करता है, क्योंकि पत्ते गोभी में भी आपका ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है और ग्लाइसीमिक लोड बहुत कम है। तो अगर आप पत्ता गोभी रेगुलर खाते हैं तो आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। और पत्ता गोभी में एंटीऑक्सीडेंट्स भी है या फिर एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ भी है, जिससे कि आपके डायबिटीज़ रिवर्सल में काफ़ी मदद कर सकता है। अगला सब्जी है पम्पकिन या फिर कद्दू।
कद्दू एक सुपर फूड है, मैं मानता हूँ डायबिटीज़ मरीज़ों के लिए। इस पे मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो पंपकिन के ऊपर ज़रूर वो वीडियो देखिए। अगर आप पंपकिन खाते हैं या कद्दू खाते हैं, पंपकिन का, कद्दू का ग्लाइसेमिक लोड बहुत ही कम होता है, 2-3 के आसपास है, तो बहुत ही कम है। तो अगर आपका शुगर लेवल बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है और अगर आप कद्दू खाते हैं तो फिर उसको कंट्रोल करने में मदद करता है। उसमें बहुत मात्रा में वाटर होता है और इसलिए उसमें आपकी शुगर लेवल नहीं बढ़ाएगा और साथ ही साथ फाइबर भी बहुत होता है। तो अगर आप कद्दू खाएंगे तो आपको कंस्टिपेशन का भी शिकायत नहीं होगा, ब्लड शुगर कंट्रोल रहेगा। तो कद्दू ज़रूर खाइए, अपने डाइट में ज़रूर शामिल करिए, क्योंकि कद्दू का ग्लाइसेमिक लोड बहुत ही कम होता है। अगला है ब्रोकोली। ब्रोकोली भी एक सुपर फूड है और ब्रोकोली में भी बहुत अच्छा खासा एंटीऑक्सीडेंट होता है, एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ है। तो अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको ब्रोकोली ज़रूर खाना चाहिए। और एक स्टडी में ये देखा गया है कि जो भी मरीज़ ब्रोकोली का सेवन करते हैं तो उनका ब्लड शुगर लेवल जो है वो 10% तक का कम हो जाता है। तो क्यों ऐसा कम होता है, ऐसा क्या है ब्रोकोली में? तो ब्रोकोली में एक चीज़ पाया जाता है जिसको बोलते हैं साल्फोरेफेन। तो साल्फोरेफेन की वजह से ही आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करता है। तो इसीलिए ब्रोकोली आप लोग को खाना चाहिए और इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सब्जी खाएंगे तो फिर आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करेगा, डायबिटीज़ रिवर्सल में मदद करेगा। तो इसीलिए ये सारे वेजिटेबल्स आप लोग को खाना चाहिए, तरह-तरह के वेजिटेबल्स आप लोग को खाना चाहिए, क्योंकि हर वेजिटेबल में कुछ ना कुछ ऐसे एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ होते हैं, कुछ ऐसे फाइटोकेमिकल्स होते हैं, कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जिससे कि आपके डायबिटीज़ रिवर्सल में काफ़ी हद तक मदद करता है। अगला है लेडी फिंगर या फिर भिंडी। भिंडी आप लोग को ज़रूर खाना चाहिए। कुछ स्टडीज़ में ये भी देखा गया कि जो लोग भिंडी खाते हैं उनके ब्लड शुगर अच्छा कंट्रोल रहता है। भिंडी में बहुत अच्छा खासा फाइबर होता है, तो अगर आपको कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम है तो फिर आपको भिंडी खाना चाहिए, क्योंकि जब तक आप एक्स्ट्रा फाइबर नहीं खाएंगे, जब तक आप रफेज अपने डाइट में इंक्लूड नहीं करेंगे, तब तक आपको कंस्टिपेशन का बहुत शिकायत रहेगा। और ज़्यादातर जो डायबिटीज़ के मरीज़ हैं उनको हम बोलते हैं कि प्रोटीन हाई रखिए, फैट ज़्यादा खाइए, कार्बोहाइड्रेट कम खाइए। तो जब आप कार्बोहाइड्रेट कम खाते हैं तो फाइबर की कमी हो जाती है, तो इसीलिए वेजिटेबल से आपको पूरा फाइबर मिल जाएगा। वेजिटेबल जितना ज़्यादा खाएंगे बहुत मात्रा में आपको फाइबर मिलेगा। तो जितना ज़्यादा वेजिटेबल, जितना ज़्यादा सब्जियां आप खाएंगे, तरह-तरह के सब्जियां रोज़ खाएंगे, तो आपको फाइबर की कमी नहीं होगी और जितना ज़्यादा फाइबर आप खाएंगे उतना ही अच्छा आपका ब्लड शुगर मेंटेन रहेगा और डायबिटीज़ रिवर्सल में भी मदद करेगा। और भिंडी में बहुत फाइबर है तो भिंडी ज़रूर खाइए अगर आपको डायबिटीज़ है, आपका शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करेगा। अगला सब्जी है टमाटर। टमाटर आप लोग को ज़रूर खाना चाहिए, सलाद में खा सकते हैं, सब्जी में डाल के खा सकते हैं। और टमाटर के बिना तो खाना मेरे ख्याल से नॉर्थ इंडिया में बनता ही नहीं है, तो इसीलिए टमाटर जो लोग भी खाते हैं बहुत अच्छी बात है और जो लोग नहीं खाते हैं उनको ज़रूर खाना चाहिए। और टमाटर का जो लाल रंग है वो एक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है उसमें, जिसको बोलते हैं लाइकोपिन। और लाइकोपिन की वजह से ही टमाटर का कलर जो है लाल होता है और लाइकोपिन एक एंटीऑक्सीडेंट है और लाइकोपिन का एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है। तो अगर आपको डायबिटीज़ है तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपको इन्फ्लेमेशन ज़रूर होगा। तो अगर आप टमाटर रेगुलर खाते हैं तो उसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है, तो आपके इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करेगा। क्योंकि डायबिटीज़ का मतलब है इन्फ्लामेशन, इंसुलिन रेजिस्टेंस, और इसीलिए इंसुलिन रेजिस्टेंस को भी ठीक करना ज़रूरी है, इन्फ्लेमेशन को भी ठीक करना ज़रूरी है। तो अगर आप टमाटर खाते हैं तो लाइकोपिन मिलेगा और उससे आपकी इन्फ्लेमेशन को भी दूर करने में मदद करेगा, तो डायबिटीज़ रिवर्सल में मदद करेगा। तो इसलिए टमाटर भरपूर मात्रा में खाइए। आप कच्चा भी खा सकते हैं, सलाद में लेके खा सकते हैं, या फिर आप सब्जी बना के भी खा सकते हैं। अगला सब्जी है करेला। करेला सबको पता है बहुत ही कड़वा है, बिटर गोर्ड बोलते हैं उसको, और सबको मालूम है कि करेले का जूस पीना चाहिए, करेला खाना चाहिए। क्यों बोलते हैं? क्योंकि करेले में कुछ ऐसा प्रॉपर्टीज़ है, इंसुलिन लाइक प्रॉपर्टीज़ है। तो जब भी आप करेले खाते हैं तो आपके बॉडी में इंसुलिन लाइक प्रॉपर्टीज़ का काम करता है। और इंसुलिन का रोल क्या होता है? इंसुलिन का रोल होता है आपके बॉडी में ग्लूकोज को पहुंचाना। तो करेले अगर आप खाते हैं तो वो भी आपके बॉडी में इंसुलिन जैसा ही काम करता है। तो इसीलिए ज़्यादातर डाइटिशियन, डॉक्टर्स आपको रिकमेंड करते हैं कि करेले खाइए। लेकिन मैं आपको करेले के जूस लेने से मना करूंगा, नहीं रिकमेंड करूंगा। आपको पूरा करेला खाना चाहिए, स्मूदी बना के खाना चाहिए या फिर सब्जी बना के खाना चाहिए, ना कि जूस बना के लेना चाहिए। क्योंकि अगर आप जूस बना के लेते हैं तो उसका फाइबर कंटेंट निकल जाता है और फाइबर बहुत ज़रूरी है। और इसीलिए सब्जी बना के खाइए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जूस को अवॉइड करिए। और करेले अगर आप नहीं खाते हैं कड़वा समझ के तो फिर सही नहीं है, आपको लेना चाहिए क्योंकि इसमें इंसुलिन लाइक प्रॉपर्टीज़ है। और अगर आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं तो करेले आपको ज़रूर खाना चाहिए, आपके डाइट में ज़रूर शामिल करिए करेले को। अगला सब्जी है ब्रिंजल या फिर बैगन। ज़्यादातर लोग बैगन नहीं खाते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आपको डायबिटीज़ है तो बैगन ज़रूर खाइए। बैगन का भरता खाने में बहुत मज़ा आता है। बैगन का सब्जी बना के खा सकते हैं, फ्राई बना के खा सकते हैं, बॉयल करके खा सकते हैं। बहुत तरीके हैं बैगन को खाने का, तो बैगन ज़रूर खाइए क्योंकि बैगन में भी एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ है। बैगन में फिनॉल्स पाया जाता है जो कि एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और एंटीऑक्सीडेंट का रोल क्या है आप सबको अभी पता चल गया है कि एंटीऑक्सीडेंट अगर आप लेते हैं तो आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन कम होता है, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, आपका हेल्थ अच्छा रहता है और साथ ही साथ आपके डायबिटीज़ रिवर्सल में भी मदद करता है। तो अगर आप ब्रिंजल या फिर बैगन नहीं खाते हैं तो बैगन ज़रूर खाइए। बैगन कैसे खा सकते हैं, कैसे बनाना है, मैं बहुत जल्दी इस पर कुछ ना कुछ रेसिपी ज़रूर बनाऊंगा, तो आप वेट करिए। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे। तो आप कोई भी वीडियोस मिस नहीं करेंगे अगर आप सब्सक्राइब इस चैनल को कर लेते हैं। और बहुत जल्दी मैं बैगन का भी रेसिपीज़ लेके आऊँगा। अगला है बीन्स। बीन्स ज़रूर अपने डाइट में शामिल करिए। बीन्स में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, तो अगर ये सारे सब्जी अगर आप खाएंगे तो आपको अलग से विटामिन सी की सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सारे सब्जी खा लेते हैं तो vitamin C, vitamin E, vitamin B, ये सारे चीज़ आपको मिल जाएंगे। विटामिन ए, सब कुछ आपको विटामिन एंड मिनरल सब्जियों से मिल जाएंगे। तो इसलिए सारे सब्जी खाना बहुत ज़रूरी है। सारे सब्जी ज़रूर खाइए और बीन्स आपके डाइट में ज़रूर होना चाहिए। बीन्स में बहुत कम मात्रा में कैलोरीज होता है, तो जो लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं, जिनको डायबिटीज़ है, तो बीन्स ज़रूर खाइए। कैलोरीज बहुत कम है और आपका वज़न कम करने में भी मदद करेगा, तो इसलिए बीन्स ज़रूर खाइए। और बीन्स से आप बहुत कुछ बना सकते हैं। बीन्स को फ्राई करके, बॉयल करके, सलाद के साथ बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही यम्मी होता है। तो बीन्स ज़रूर खाइए अगर आपको डायबिटीज़ है। अगला है क्यूकम्बर या फिर खीरा। अगर आपको डायबिटीज़ है तो क्यूकम्बर ज़रूर खाइए, खीरा ज़रूर खाइए। खीरा को आप सलाद के रूप में खा सकते हैं। खीरे में सिर्फ और सिर्फ पानी होता है और फाइबर होता है, बहुत ही कम कैलोरीज होता है। तो अगर आपको डायबिटीज़ है, आपका वज़न ज़्यादा है, आपको वेट लॉस करना है, तो खीरा ज़रूर खाइए। और खीरा आप कितना भी खा लीजिए उसका ग्लाइसेमिक लोड हमेशा कम ही रहेगा, क्योंकि उसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत ही कम होता है, उसमें फ़ैट नहीं होता है, उसमें प्रोटीन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ वाटर होता है और फाइबर होता है। तो आपके कंस्टिपेशन को भी दूर करने में मदद करेगा और साथ ही साथ उसमें इतना वाटर होता है कि आपके बॉडी को जो वाटर चाहिए वो भी आपको क्यूकम्बर से या खीरे से मिल जाएगा। तो आपको अलग से पाँच लीटर छः लीटर पानी पीने की ज़रूरत नहीं है। और खीरा जब आप बहुत मात्रा में खाएंगे तो आपके पेट को भी फूल रखेगा, तो इसलिए बार-बार आपको भूख नहीं लगेगा। अगर आपको बार-बार भूख नहीं लगेगा तो आप आलतू फालतू चीज़ नहीं खाएंगे, आपको क्रेविंग नहीं होगा शुगर की। तो शुगर की क्रेविंग नहीं होगा तो आप ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं खाएंगे, ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं खाएंगे तो आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा और तभी जाके आप अपना डायबिटीज़ को रिवर्स कर सकते हैं। जब तक आप अपना कार्बोहाइड्रेट इंटेक को कम नहीं करेंगे तब तक आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स नहीं कर सकते। तो इसीलिए क्यूकम्बर या फिर खीरा ज़रूर खाइए, उससे आपके बॉडी को फुल रखेगा और आपको ज़्यादा भूख भी नहीं लगेगा। और फाइनली जो लिस्ट में है वो है जुकुनी। जुकुनी एक बहुत ही एग्जॉटिक वेजिटेबल है, हर जगह नहीं मिलता है, काफ़ी महंगा है, सारे लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं और मिलता है तो प्लीज़ जुकुनी खाइए। जुकुनी अलग-अलग टाइप का हो सकता है, जैसे येलो जुकुनी होता है या फिर ग्रीन होता है, तो आपको जो भी अवेलेबल है अफोर्ड कर सकते हैं तो ज़रूर खाइए। जुकुनी में कैलोरीज बहुत कम होता है, भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, विटामिन्स होता है, मिनरल्स होता है, जो कि आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है और आपके डायबिटीज़ रिवर्सल में भी मदद करेगा। जुकुनी का भी मैं बहुत ही जल्दी कुछ ना कुछ डिशेस आप लोग को बना के दिखा दूंगा कि कैसे खाते हैं, और काफ़ी लोगों को जुकुनी क्या होता है वो भी नहीं मालूम होगा, तो वो भी दिखा दूंगा बहुत जल्दी जुकुनी क्या होता है और कैसे बनाते हैं और कैसे खा सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक जुकुनी नहीं खाया है तो जुकुनी ज़रूर खाइए अगर आपको डायबिटीज़ है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको अच्छा जानकारी मिला होगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से सब्जी आप खा सकते हैं। काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि सब्जी में क्या खाया, लोगों को समझ में आता ही नहीं है कि सब्जी क्या खा सकते हैं। तो आज एक बहुत ही लंबा लिस्ट मैंने आपको दे दिया है, ये सारे सब्जी आप खा सकते हैं, जबकि ये पूरा लिस्ट नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि ये इतना सब्जी तो आपको खाना चाहिए। और अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताना, और फ्यूचर में और इस तरह के और वीडियोस बनाऊंगा जहां पे और दूसरे टाइप के सब्जी के बारे में बताऊंगा जो कि डायबिटीज़ के मरीज़ ले सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।